आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है, वह समय ज्ञात कीजिए जब किसी सरल आवर्ती आवर्ती दोलक की स्थितिज ऊर्जा तथा गतिज ऊर्जा समान होती है। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है हमें जो है, अगर कोई भी कण हमारा जो सरल आवर्त गति कर रहा है तो हमें वह समय निकालना है जिस बिंदु पे हमारी जो है स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा बराबर होती है। तो हम यहाँ पे मान लेते हैं ये कोई पी पी बिंदु और कोई जो है ये बी बिंदु है। इन दोनों बिंदुओं के बीच हमारा जो है कोई कण जो है सरल आवर्त गति कर रहा है, तो कण हमारे x बराबर जीरो टी बराबर जीरो से जो है गति करना प्रारंभ करता है। तो हम मान लेते हैं टी बराबर टी समय पे जो है हमारा जो है कण जो है वाई विस्थापित होता है और इस बिंदु पे हमारी जो उसकी स्थिति जो गतिज ऊर्जा यहाँ पे जो है बराबर होती है। तो यहाँ पे मान लेते हैं हम स्थिति ऊर्जा यू है और गतिज ऊर्जा जो है के के बराबर है इस बिंदु पे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। था यहाँ पे जो है क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, हमें यही समय निकालना है जब हमारे यू और के दोनों बराबर हो जाए। तो हमारा जो है जो है कण का जो सरल आवर्त गति करते हुए जो कण का विस्थापन समीकरण होता है क्या होता है, y बराबर होता है हमारा ए साइन ओमेगा टी के बराबर होता है। तो यहाँ से आयाम हमने जो है इस सरल आवर्त गति का ए माना है और आवर्तकाल जो है टी माना है। ओमेगा यहाँ पे जो है इस सरल आवर्त गति करते हुए कण की जो है आवृत्ति है। तो जो स्थितिज ऊर्जा के फॉर्मूला होता है वो कितना होता है, यू बराबर होता है हमारा one by two M omega square into Y square होता है। वाई हमारा जो विस्थापन होता है। तो स्थितिज ऊर्जा का ये फॉर्मूला होता है। और जो यहाँ से y की वैल्यू अगर ये लाएंगे, ये तो हमारे विस्थापन के रूप में है, जबकि हमें समय निकालना है तो इस y की वैल्यू इसमें लाके रख देंगे। तो यहाँ से u बराबर कितना आएगा अब one by two m omega square A square sine square omega t. Okay, अब इसके बाद जो है हमारी जो गतिज ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा के बराबर क्या होता है, one by two m omega square A square minus Y square के बराबर होता है। ओके, तो यहाँ से फिर हम क्या करेंगे, विस्थापन के रूप में नहीं चाहिए हमें, जो समय के रूप में चाहिए, तो y की वैल्यू यहाँ से लाके हम यहाँ पे रख देंगे। तो यहाँ से जो हमारा गतिज ऊर्जा का जो फार्मूला आएगा के बराबर क्या आ जाएगा, one by two m omega square A square minus जो है A square sine square omega t के बराबर होगा। अब हमारा क्वेश्चन में क्या दे रहा है कि इस टी समय पे जो हमारी टी समय पे गतिज ऊर्जा जो है स्थितिज ऊर्जा के बराबर है। ओके, तो हम यहाँ पे जो क्या करेंगे, यू और यू और जो है के को बराबर के को बराबर करेंगे तो यू और के का मान जो है इस समीकरण में लाके रखेंगे। तो यहाँ से one by two m omega square A square sine square omega t बराबर हो जाएगा हमारा one by two m omega square, यहाँ से ए स्क्वायर कॉमन ले लेंगे हम, ये one minus sine square omega t के बराबर हो जाएगा। ओके।
तो यहाँ से अगर हम देखेंगे one by two m omega square one into A square जो है दोनों साइड है, ये कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से साइन स्क्वायर ओमेगा टी हमारा किसके बराबर हो जाएगा अब यहाँ पे? ये जो है साइन स्क्वायर ओमेगा टी बराबर हो जाएगा one minus sine square omega t को। अब इसको हम इस तरफ़ लाएँगे तो यहाँ से two sine square omega t add हो जाएगा दोनों तो बराबर जो है वन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा साइन ओमेगा टी की वैल्यू कितनी आएगी? साइन ओमेगा टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Plus minus one divided by under root two के बराबर हो जाएगी। तो यहाँ से जो है साइन ओमेगा टी बराबर plus minus one divided by under root two हो जाएगा। अगर आप यहाँ से माइनस साइन जो है अगर छोड़ देंगे तो एक वैल्यू हमारी छूटने लगेगी, जो कि हमारी टी, क्योंकि हमारा जो है माध्य स्थिति के दाएँ साइड भी जो है एक ऐसा बिंदु आएगा जहाँ पे गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा बराबर होगी। सेम उतने ही विस्थापन पे जो है बाएँ साइड भी हमारा एक ऐसा बिंदु आएगा जहाँ पे गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा बराबर होगी। प्लस वाला हमारा जो दाएँ साइड दिखाएगा और माइनस वाला बाएँ साइड दिखाएगा। तो यहाँ माध्य स्थिति से मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ से साइन ओमेगा टी बराबर plus minus one divided by under root two हो गया। तो ये जो है one by under root two जो है साइन के कौन सी वैल्यू पे होती है, ये ओमेगा टी बराबर हो जाएगा हमारा one by under root two होता है। अगर प्लस है तो ये पाई बाई फोर होगा और अगर माइनस चिन्ह लेंगे तो ये थ्री पाई बाई फोर होगा। ओके, अब हमें पता है ओमेगा की जो वैल्यू होती है, ओमेगा को हम क्या लिख सकते हैं, अगर आवर्तकाल टी है तो two pi by T into T बराबर हो जाएगा हमारा पाई बाई फोर और थ्री पाई बाई फोर। अब एक हम क्या करेंगे, एक बार हम पाई बाई फोर लेंगे, एक बार थ्री पाई बाई फोर लेंगे, तो उस कंडीशन में हमारा जो है टी की दो वैल्यू आएगी। हमारा जो है टी बराबर हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, तो ये टी इधर लाएँगे और हमारा जो है ये पाई पाई से कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, T divided by two pi into pi by four हो जाएगा। तो यहाँ से पाई पाई कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से टी की जो वैल्यू आएगी, टी बराबर जो है वन बाई एट सेकंड के बराबर हो जाएगा। ओके, अब अगर हम थ्री पाई बाई फोर अगर यहाँ पे लेंगे, अब इस कंडीशन में हमने हमने तो पाई बाई फोर लिया, अब हम क्या करेंगे, दूसरी वैल्यू लेंगे थ्री पाई बाई फोर। तो यहाँ से टी बराबर क्या हो जाएगा, T divided by two pi into three pi by four. तो यहाँ से पाई पाई से कैंसिल हो जाएगा, जो टी की वैल्यू आएगी, टी बराबर आएगा हमारा three divided by eight second. तो यहाँ से हमारा जो है, जो टी के यहाँ पे दो वैल्यू आई है, एक टी बराबर वन बाई एट सेकंड आया है और एक टी बराबर जो है थ्री बाई एट सेकंड के बराबर आया है। तो हमारा जो है किस समय पे हमारी जो गतिज ऊर्जा उस समय उस स्थितिज ऊर्जा बराबर होगी, टी बराबर यहाँ से जो है यहाँ पे ये आवर्तकाल आएगा तो टी बराबर T divided by eight second पे और यहाँ पे टी बराबर three divided by eight T second पे, तो यहाँ पे टी जो है आवर्तकाल के बराबर है। तो इन दो स्थितियों में जो हमारी स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा एक दूसरे के बराबर होगी। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।